बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुड़े रहे वाट्सप बॉलिवुट के साथ स्टार केट्स को बॉलिवुट में लॉंच करने को लेकर हेटर्स की ट्रोल जहेलते आ रहे फिल्म मिरमाता और धर्मा प्रडक्शन ओर करन जोहर ने अपने आने वाली फिल्मों में नए कलाकारों को लॉंच करने का मन बनाया है करन जोहर ने कलाकारों की फीस को लेकर काफी परिशान है जिन कलाकारों को फिल्म मिरमाता लॉंच करना चाहते हैं उनकी ओर से फीस में लगातार बढ़ती मांग से वो काफी तंग आ चुके हैं इतना ही नहीं इसमें कुछ पुराने कलाकार भी शामिल है ये बात आप सभी जानते हैं कि लगभग दो सालों से करोना का कहर दुनिया भर पर है जिसका सबसे जादा असर काम पर पड़ रहा है और इस से बॉलेवुड भी अचुता नहीं है काफी लंबे समय से फिल्म में बड़े पर रिलीज नहीं हो पा रही है और OTT से इतना मुनाफा नहीं हो पाता और ऐसे में कलाकारों की फीस की मांग बढ़ती है तो ये सच में निर्माता करंजोहर के लिए काफी परिशानी वाली बात है वहीं इस बड़ी फीस को लेकर कलाकारों का कहना है कि उनकी पिछली फिल्मों ने अच्छा काम नहीं किया या उनकी कोई फिल्म रिलीज नहीं हुई इसके अलावा करंजोहर ने इंटर्व्यू के दोरान बात करते हुए बताया कि नए कलाकार जिन्हें अभी बॉक्स आफिस पर खुद को साबित करना बाकी है वो हमसे 20 से 30 करोड रुपे मांग रहे हैं उनका रिपोर्ड कार्ट दिखाना पड़ता है और कहना पड़ता है कि हेलो देखो तुम्हारी फिल्म की ओपनिंग इतने हुई है और तुम मेरे से इतने करोड की डिमांड कर रहे हो उन्होंने साथ में ये भी कहा बिजनेस मेगा स्टार्ज और ए लिस्टेज लेकर आते हैं लेकिन मैं हैरान हूँ कि नई और यंग जनरेशन के लोग भारी भरकम फिस की डिमांड कर रहे हैं और ये फिस में जो बडोतरी आ रही है वो पेंडेमिक के दोरान आई है करन ने आगे ये भी कहा कि मैं तकनीकी क्रू को डॉलर्ज में फीस देने को तयार हूँ जो फिल्म को सच में स्पेशल बनाते हैं मैं कभी-कभी ये सोचता हूँ कि 15 करोड एक्टर को फीस दूंगा या 55 लाग एडिटर को जब मैं तकनीकी लोगों को जादा पैसे देकर फ कीप वाचिंग वाट्सप बोलीवूद